हेलो गाइस, नमस्कार सभी लोगों को, सभी लोगों का स्वागत इस video के अंदर खास मैं कर रहा हूँ। दोस्तों, जैसा अपने स्क्रीन पर आप सभी देख पाते हैं, IMDb द्वारा एक लिस्ट है जो कि हमें ये बताती है पूरे world में, पूरे विश्व भर में टॉप 20 videogames कौन सी हैं ऑल टाइम। ऑल टाइम का मतलब ये हो जाता है दोस्तों कि आप उसको सारे समय में, मतलब कि पूरे साल भर के हिसाब से देखें या पिछले 10 साल के हिसाब से देखें या सारे समय को मिला के हुए देखें, तो आप ये कैसे तय करते हैं कि कौन सी videogame सबसे ज़्यादा बढ़िया है। ठीक है, आप जानते हैं आज के समय पे पूरे विश्व भर में हज़ारों से लाखों videogames हैं। बिल्कुल, you heard right now, because there are lot of games, क्योंकि सबको पता है कि हमें games बनाने के लिए कोडिंग सीखनी है, उसके बाद थोड़े लेवल, उसके अंदर कैसे कैसे लेवल होगा, किस तरीके से गेम खेली जाएगी, किस तरीके का उसमें मैकेनिज्म लगेगा, इस तरीके से डिज़ाइन हो जाता है। मतलब कहने का यही है कि आज के समय कोई videogame बनाना एक बच्चों का खेल है। जी बिल्कुल, आपने सही सुना। videogame खेलना जितना आसान है उतना ही आसान आज के समय पर videogame बनाना हो चुका है, क्योंकि आपके स्कूल्स कॉलेजेस में या फिर कंप्यूटर साइंस की स्टडीज़ में कोडिंग लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती हैं, जैसे कि C plus plus, Java, Python और भी कॉटलिन, और इसके अलावा H T M L, C S S, JavaScript और इस तरीके की कोडिंग लैंग्वेजेस स्कूल कॉलेजेस या अलग से कोर्स वाइज पढ़ाई जाती हैं इंस्टीट्यूट्स में। ठीक है, इससे होता क्या है दोस्तों, जो व्यक्ति आज के समय कोडिंग सीख जाता है उसके लिए app बनाना, वेबसाइट बनाना, सॉफ्टवेयर बनाना या ए पी आईज़ बनाना या फिर इसके अलावा videogames बनाना या इंटरनेट से जुड़ा हुआ कोई भी ऐसा नया कुछ आविष्कार टाइप करना, कुछ भी नया बनाना, ठीक है, वो बड़ी आसानी से हो जाता है, क्योंकि कोडिंग ही एक वो भाषा होती है जो कंप्यूटर के लिए काम करती है। तो आप जानते हैं जैसे कि आज के समय किसी को अगर JavaScript, H T M L, C S S और ये सब चीज़ें आ जाए तो वो आसानी से अपनी खुद की नई वेबसाइट बनाकर इंटरनेट पर लॉन्च कर सकता है। ठीक है, हाँ, इतना आसान है। और वहीं अगर किसी को यहाँ पर आ, दूसरी लैंग्वेज जैसे पाइथन, जावा और C plus plus, C, Kotlin और इसके अलावा जो और भी कोडिंग लैंग्वेजेस है जैसे कि आ, आपकी रूबी है, आर है और इस तरीके की और भी बहुत सारी कोडिंग लैंग्वेजेस हैं। और अगर आप सब लोग ये सब जानते हैं, S Q L, Mongo D B, ठीक है, डॉट नेट और ये सब चीज़ें अगर आप जानते हैं तो मैं मानता हूँ आप आसानी से एक videogame बना सकते हैं। लेकिन videogame बनाने से भी ज़्यादा दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब हम videogame खेलते हैं तो हम क्या किसी भी videogame को इंटरनेट से ले लें और उसको डाउनलोड कर लें अपने पीसी में, लैपटॉप में या मोबाइल फ़ोन में, स्मार्टफोन में और खेलने खेलने लग जाए उसको। क्या ऐसे हमारा टाइम कट जाएगा? क्या हमें मज़ा आएगा? नहीं। आपको जब ये पता लग जाए कि भाई world की टॉप थर्टी video games अगर आपको कोई एक video में बता दे तो इससे आपके पास एक अच्छा कलेक्शन हो जाता है। फिर आप उसी कलेक्शन के हिसाब से वही videogames खेलते हैं। अब देखिए, हम आपके लिए इस video के अंदर thirty video games all time best के हिसाब से लाए हैं, मतलब कि top and best thirty video games of all times, मतलब हर समय पे ये अच्छी गेम मानी जा रही हैं। सारे समय को इंक्लूड कर दूं तो ये सबके हिसाब से बेहतरीन है, चाहे वो किसी भी कंट्री, ये कंट्री वाइज नहीं है, ये अक्रॉस the world के हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि पूरे world वाइड आप इन थर्टी videogames को खेल सकते हैं, ठीक है। अब इन videogames के अंदर मैं आपको बता दूं, ये एक आर्टिकल है, I M D B एक डॉट कॉम नाम की वेबसाइट है, इसने इसके ऊपर आर्टिकल रेडी किया है। बिल्कुल एक सही एक्यूरेट जानकारी इन्होंने दी है। और इसमें आप अगर देखते हो तो ये इनका जो आर्टिकल था, इन, इन्होंने इसको कल ही मॉडिफाई किया है, मतलब कि आप इस लिस्ट को मान सकते हैं एक एक्यूरेट, क्योंकि ये कल ही लास्ट इसमें चेंज किया है। तो हम आपके लिए यहाँ पर लाए हैं thirty top video games across the world. हम इस video में उन सब के नाम जानेंगे, साथ साथ दो चार बातें जानेंगे उस हर एक गेम के बारे में। और हर ये जो जितनी भी गेम इस video के अंदर आपको बताई जा रही हैं, ये सारी फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी या कुछ पेड होंगी। तो वो आप जैसे इसको डाउनलोड करने जाते हैं स्मार्टफोन में या लैपटॉप में, पीसी में, मॉनिटर में, मैकबुक में या फिर अलग डिवाइसेस में, तो वहाँ आप जैसे ही डाउनलोड करने जाएंगे तो वहाँ से आपको पता लग जाएगा कि ये पेड है या फ्री है, ठीक है। तो आप उस तरीके से देख सकते हैं। मतलब जनरली जितनी भी बेस्ट गेम होती है videogames, वो फ्री ही होती हैं, ठीक है। और क्योंकि videogame बनाने वाले जानते हैं कि हमें हमारी गेम को प्रसिद्ध करना है, उस तरीके की टेक्नोलॉजी हम अपनी गेम में डाल रहे हैं। टेक्नोलॉजी बेसिकली क्या ही है, इस वही होता है कि लेवल के अंदर क्या मैकेनिज्म लगाया कि कैसे कैसे गेम पार होगी उस तरीके का। तो हाँ, इसमें बहुत सी गेम ऐसी होंगी जो लाइव भी खेल सकते हैं। तो इस video के अंदर हम थर्टी videogames के नाम डिस्कस कर रहे हैं। अब इनमें से कुछ ऐसी होंगी जो पेड हो सकती है, मतलब आप उसको खेलने जाओ तो वो पैसा चार्ज करे। उसमें कुछ ऐसी भी हो सकती हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट खेलने को मिले। लेकिन दोस्तों ये इतना याद रख लीजिए, ये best top thirty video games है अक्रॉस the world. तो इसकी लिस्ट इस video में आपको मैंने video के नीचे दिया है। इसके साथ साथ इन videogames के नाम, थोड़ी बहुत इसके बारे में जानकारी वगैरह हम जानेंगे। और इसके साथ साथ अगर हम IMDb के अलावा भी अगर अलग से भी लिस्ट जानना चाहते हैं तो आप अगर इंटरनेट पर top thirty video games in the world पूरे विश्व भर में सर्च करते हैं तो इस तरीके के आपको नाम दिख जाएंगे। कोई भी आपको इस तरीके से video एक video में नाम नहीं दे पाएगा या दे, दे दिया होगा किसी ने, और मैं आपको इस video में दे रहा हूँ। अब देखिए IMDb का आर्टिकल फॉलो करते हैं तो वो भी ठीक है। अगर आप USA Today dot com website का भी आप आर्टिकल फॉलो कर सकते हैं। इन्होंने भी तीस videogames के नाम लिस्ट में अलग से दे रखे हैं, ठीक है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। जैसे मैं अगर चाहूँ तो यूएसए टुडे, यहाँ पर आप देखते हो रेनो gadget जोनल नाम की एक वेबसाइट है, इन्होंने दिसंबर तीस दिसंबर को लिस्ट तैयार कर ली थी इसी के ऊपर कि टॉप थर्टी videogames बताने के लिए। अब क्या है ना दोस्तों, टॉप थर्टी videogames ऐसे हो सकते हैं कि उसको खेलने में ज़्यादा मज़ा आता है या उसके लेवल ईजी हैं, ठीक है, या फिर फ्री ऑफ कॉस्ट है तो लोगों को पसंद आ रही है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन कुछ ऐसी भी होती हैं videogame जो कि हम बेस्ट कंसीडर करते हैं। बेस्ट मतलब कि हमें खेलने में अच्छा लग रहा है, हर तरीके से उसमें ग्राफिक्स अच्छी है, अच्छा इफेक्ट डाला हुआ है, अच्छा एनिमेशन वगैरह है, अच्छे तरीके से सब क्लियर दिख रहा है, क्वालिटी बढ़िया है, उसमें चैट का ऑप्शन है, ठीक है, कॉलिंग का ऑप्शन है, है उसके अलावा यहाँ पर ऑनलाइन जितने मर्जी लोग जोड़ लो इस तरीके का ऑप्शन है। तो उस तरीके से games उतनी बेस्ट मान ली जाती हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप अगर चाहें तो विकीपीडिया डॉट कॉम एक वेबसाइट है, ये एनसाइक्लोपीडिया नाम का एक वेब एनसाइक्लोपीडिया है ये। आप किसी को नहीं पता एनसाइक्लोपीडिया क्या होता है, मैं आपको बता दूं, विकीपीडिया एक ऐसा वेबसाइट है दोस्तों, अक्रॉस the world आप पूरे विश्व भर से कहीं से भी एसेस कर सकते हैं इस वेबसाइट पे। और इस वेबसाइट पे क्या है ना, किसी के भी किसी की भी बायोग्राफी जानना हो किसी को तो आप वो जान सकते हैं इस वेबसाइट से। इसके अलावा आप इस वेबसाइट से कुछ भी सर्च कर सकते हैं, कोई भी नई इन्फॉर्मेशन, किसी भी किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई आर्टिकल या किसी भी नई चीज़ पर आपको कुछ ऐड करना है वो आप इस वेबसाइट पे ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए किसी चीज़ के बारे में ऑफिशियल और ऑथेंटिक जानकारी आपको पता है, आप इस वेबसाइट पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे चीज़ इस वेबसाइट पे होती है, मतलब ये वेबसाइट बहुत अच्छी वेबसाइट है। बायोग्राफी आप world वाइड किसी भी व्यक्ति की बायोग्राफी इधर सर्च कर सकते हैं। world वाइड कुछ भी आपको ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन किसी की भी चाहिए हो वो इधर से मिल जाती है। जैसे कि ये विकीपीडिया ने यहाँ पर list of best video games consider कर सकते हैं आप खेलने के लिए, उसकी लिस्ट दी है। आप मानोगे नहीं दोस्तों, इन्होंने उन्नीस सौ, मैं आपको बताता चलूँ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ I think सत्तर के समय से, उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर के समय से दो हज़ार बाईस तक की सारी videogames की लिस्ट इन्होंने इधर डाल दी है। तो समझ रहे हैं, इतना अच्छा कर रखा है इन लोगों ने। अब मैं इसीलिए कह रहा था कि आपके साथ ये पूरी लिस्ट डिस्कस करने आया हूँ इस video में। सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, चैनल को, चैनल के नीचे एक बटन होता है, सब्सक्राइब ऑप्शन होता है, वो उसको दबा के आप क्लिक कर लोगे तो आप मेरे से डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएंगे। इसका फ़ायदा ये होता है कि जब भी कोई भी नए टॉपिक्स, नई Videos, नई shorts, नई रील्स, नई कम्युनिटी पोस्ट या नया कुछ भी हम डालते हैं इस चैनल पर, वो आपको पता लगता है। साथ ही साथ इस चैनल के अबाउट सेक्शन के जितने भी लिंक लगे हुए हैं, ट्विटर का, व्हाट्सअप का, टेलीग्राम का, ठीक है, या फिर फेसबुक का, इन सब से आप डायरेक्ट एसेस करके कनेक्ट करते हैं हमसे, तो आप याद रखिए दोस्तों, हम बहुत सी नई नई चीज़ें यहाँ ला रहे हैं, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर IMDb द्वारा भी इस लिस्ट को डिस्कस करने जा रहे हैं।
और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर इसी तरीके की जो पूरी लिस्ट है इसको हम दूसरे तरीके से भी डिस्कस करेंगे। एक तो हम IMDb से समझेंगे, दूसरा हम अगर देखते हैं तो इंटरनेट पर गूगल ब्राउज़र पर आप अगर इस लिस्ट ऐसे डालते हैं top thirty video games in the world, तो उसके हिसाब से भी लिस्ट डिस्कस होगी। और एक और तरीके से अगर हमारे पास समय बचता है इस video में तो हम उसको भी ले लेंगे। हम video ज़्यादा लॉन्ग नहीं करेंगे, इसीलिए हमें समय रहते ये कवर करना है। अब देखिए जैसे यहाँ पर कैरोल कार रोल टाइम्स हेराल्ड, ठीक है, car roll times Herald, Herald नाम का वेबसाइट है, इन्होंने भी top thirty best open world video games of all times का लिस्ट दिया है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये भी तीन दिन पहले आया है। मैं इस वाले को भी इस video के अंदर ले लेता हूँ, जिससे कि हम तीनों के तीनों आर्टिकल की मदद से आसानी से इस पूरी जानकारी को समझ पाएंगे। ठीक है, आप चाहो तो मेटा मेटा मेटेक रिटिक्स मेटासिट्रिक्स के मेटासिट्रिक की तरफ से समझ सकते हो, अदरवाइज आप games रेडार प्लस से भी समझ सकते हैं, जिन्होंने 25 बेस्ट पीसी games बताई हैं टू प्ले राइट now, अभी के अभी जाके खेलनी चाहिए। सेम इसी तरीके से the guardian एक वेबसाइट है, उसने 50 ऐसी बेस्ट videogames बताई हैं जो इस सेंचुरी की हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की हैं। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी मतलब हो जाता है दो हज़ार, दो हज़ार एक सौ ईयर आने से पहले पहले तक की सारी गेम इन्होंने यहाँ बता दी है। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी मतलब क्या हो गया, मतलब कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जब होगी, जब कोई भी सौ रन बनाता है तो हम बोलते हैं सेंचुरी, है ना, यानी कि सौ रन बना तो फर्स्ट सेंचुरी हुआ। इसी तरीके से इक्कीस सौ ईयर पूरे होंगे world के तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तब तक चलेगी। तो हमारी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी होगी, यानी इक्कीस सौ ईयर जब world पहुंचेगा उससे पहले पहले तक की गेम इन्होंने बेस्ट बता दी है। मतलब कहने का ये है कि दो हज़ार चौबीस की सारी, चौबीस तक की सारी बेस्ट videogames की लिस्ट इसके अंदर है। याद रखिए इसके अंदर यहाँ पर जितनी भी videogames की लिस्ट होगी the guardian वाले में, तो the guardian की जो लिस्ट है वो 2000 ईयर से लेके 2024 तक के बीच की है, यानी 2000 से पीछे के ईयर वाली games इसमें नहीं होंगी। ठीक है, अब games कई तरीके से होती हैं, games हर तरीके की होती है। games नहीं है, ऐसा नहीं है कि videogames ही होती है, अलग से कार्टून वाली गेम हो गई, रेसिंग की गेम हो गई, तरह तरह की गेम हो गई। videogames मतलब है कि आपको पूरा उसका video दिख रहा है और आप उसको लेवल वाइज खेल रहे हैं और बहुत एडवांस उसमें ग्राफिक्स है और बड़े आप लाइव कनेक्टिविटी के साथ लोगों से कनेक्ट कर पा रहे हैं, उस तरीके की गेम है। तो हम यहाँ पर करेंगे क्या, कार रोल टाइम्स हेराल्ड, ये वाली वेबसाइट का आर्टिकल लेंगे इसी लिस्ट के लिए। IMDb का हम डिस्कस करेंगे और इंटरनेट पर गूगल पर जो top thirty video games in the world का लिस्ट है उसको हम समझेंगे। याद रखिए हम यहाँ पर हर गेम के नाम के साथ एक दो लाइन ही डिस्कस करेंगे, सारा डिस्कस नहीं करेंगे। video हमें जल्द समय के समय के अंदर ख़त्म करना होगा। ठीक है, तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर दें video को, कमेंट में नए टॉपिक्स ड्रॉप करें जो भी आपके नए टॉपिक्स हों। हम जल्द ही tech world में भी आने वाले हैं, जल्द ही एजुकेशन फील्ड में तो हम चल ही रहे हैं, tech world में भी पहुंचेंगे और हम जल्द ही कोशिश रखेंगे कि हम हर सेक्टर में आपके लिए नई नई चीज़ निकालते रहें, नई नई चीज़ें लाते रहें। अभी तो हम सिर्फ डिस्कशन कर रहे हैं, अब हम एक्चुअल में भी ये सब चीज़ें निकालेंगे जल्द ही। जल्द ही हम खुद की आपके लिए वेब वेबसाइट, games, ऐप्स सब निकालने वाले हैं आपके लिए, तरह तरह की एक्चुअल एडवांस ग्राफिक्स के साथ games वगैरह भी निकालेंगे, जो कि हम कोशिश करेंगे कि फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल कराएं अक्रॉस the world. ये भी हमारा ट्राई रहेगा, ठीक है। तो आप अगर india से हैं तो आपको मेरी सारी बात समझ आती होगी। मैं मानता हूं आप ऐसे कंट्री से सुन रहे हैं या ऐसी जगह से जहां पर हिंदी के अलावा कोई इंग्लिश बोल रहा है, Marathi, Gujarati, Arabic, Chinese, Russian, ठीक है, या कोई दूसरी लैंग्वेज बोल रहे हैं, ठीक है। अक्रॉस the world ज़रूरी नहीं है कि सब हिंदी इंग्लिश ही समझते हों, कोई रशियन, कोई चाइनीज़ और कोई यहाँ पर अफ़गानी जैसी भाषाएं बोलते हैं, ठीक है, कोई फ्रेंच बोलता है, तो ये सब लैंग्वेजेस होती हैं, आप लोग जानते हैं। तो आपको हिंदी में समझ सारी बात नहीं आएगी, तो इस चक्कर से यहाँ पर youtube पर एक फ़ीचर है जो कि डबल कैप्शन सीसी है, डबल कैप मतलब उसका नाम है कैप्शन सीसी ऑप्शन है, वो राइट साइड में, video के राइट साइड में इधर आ जाता है। अब देखिए मैं इसको हर बार समझाऊंगा नहीं, मैं इसका एक काम करूंगा, एक ट्रेलर बना लूँगा सीसी वाला चीज़ का कि सीसी क्या होता है, और इसको मैं video के स्टार्टिंग में लगा दिया करूँगा जिससे कि ये चीज़ समझ आ जाए आपको। सीसी दोस्तों ये होता है, जैसे मान लीजिए आप video सुन रहे हैं किसी की, राइट साइड में आपको सीसी ऑप्शन मिलता है। इससे आप करते क्या है, कोई भी व्यक्ति अपनी video में किसी भी भाषा में कुछ बताए तो आप उसको कैप्शन ऑन करके बदल सकते हैं भाषा को, और आप अपनी मनचाही भाषा से उसकी बातें सारी समझ सकते हैं, सुन सकते हैं, मतलब समझ सकते हैं, लिखी हुई समझ सकते हैं, सुन नहीं सकते, ठीक है। सुनने के लिए जो व्यक्ति है जो अपनी video डालता है youtube पर, उसको उसके लिए अपनी video को अलग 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 लैंग्वेज में लॉन्च अप, अपलोड करना पड़ेगा। कि आप बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स को जानते होंगे जो ऐसा ही करते हैं, इंटरनेट पे अपनी video youtube पर डालते हैं और वो एक लैंग्वेज में नहीं बल्कि चार चार लैंग्वेज में डालते हैं, जिससे कि उनको हर देश की या हर एरिया की ऑडियंस देखे, इसीलिए उनके व्यूज़ और वॉच आवर्स बनते हैं, जिससे वो लोग पैसे बनाते हैं। अगर मैं कुछ लोगों के एग्जांपल लूँ, मेरे को एक्चुअल आइडिया तो है नहीं, I think यहाँ पर मिस्टर बीस्ट यूट्यूबर है, world के हैशटैग वन यूट्यूबर है एज देयर सब्सक्राइबर्स, और अब most richest most richest YouTuber भी है world में मिस्टर बीस्ट। मैंने ऐसे ही जनरली नाम लिया है। तो ये वो यूट्यूबर है दोस्तों, ये व्यक्ति ये व्यक्ति अपनी video हिंदी में भी लॉन्च करता है, इंग्लिश में भी लॉन्च डालता है, अपलोड करता है, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, ठीक है।
हम्म, तो इससे इसको फ़ायदा ही मिलता होगा, इसको अच्छे खासे व्यूज़ वॉच आवर बनते होंगे, क्योंकि ये अपनी videos को डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में अप-, अपलोड करता है सेम video को। सेम वही चीज़ आपके लिए आएगी, क्योंकि मेरे को पता है अभी तो हम india बेस्ड सारी चीज़ें ला रहे हैं, ये तो चलिए world वाइड है videogames का, लेकिन जब हम स्टडी की बात करते हैं, एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन की, सिलेक्शन की, जॉब्स की, तो वहाँ हमें क्या है ना, हर देश के लोगों को कनेक्ट करना है इस चैनल पे, हर ऑडियंस को, ठीक है। तो इस चक्कर में हमें हमारी हर video को डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में अप-, अपलोड करना पड़ेगा। इसके लिए हमें अपनी अपनी हर video को अलग-अलग लैंग्वेज में रेडी भी करना होगा, इसीलिए वो चीज़ में समय जाएगा। अभी आप इस video में जो भी कुछ बता रहा हूँ वो कैप्शन की मदद से सारा समझ लो दूसरी लैंग्वेज में, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ देखो top thirty video games in the world में हम बताने जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर लिस्ट आ जाती है, many years of being a gamer I decided to create my top thirty list that consider the best greatest video games ever created, subject में चेंज। तो आप इस लिस्ट को देखते हो तो द लेजेंड ऑफ zelda, तो ब्रीथ ऑफ द वाइल्ड, ये हैशटैग नंबर वन टॉप पर है आई थिंक। देखिए आपका लिखा भी है टॉप थर्टी, थर्टी के अंदर ये वन पर आती है। अब इसमें आप देखते हैं इसका रेटिंग आप देखो, इसको लोगों ने 9.4 मार्क्स दिए हैं 10 में से, ठीक है, यानी कि ninety four percentage out of hundred percentage में से मिले हैं, क्योंकि ये गेम एक अच्छी है। अब इसके बारे में मानता हूँ कुछ लोग और अच्छे से जानना चाहते हैं, तो इस पर आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ आओगे, यहाँ आ जाओगे, और इस पर फिर थोड़ा और आगे बढ़ोगे तो आपको दिखेगा इन्होंने बता रखा है इसके बारे में, इसका ओरिजिनल टाइटल भी इन लोगों ने बता रखा है। जैसे इसका ओरिजिनल टाइटल है जेरुडा नो डेन, डेन सेट्सु, ठीक है, और ब्यूरी ब्योरसु ओबू जा वेर वे रूडू, ये इसके नाम है। मतलब इसके ओरिजिनल टाइटल दो तीन तरीके से हैं। मतलब जैसा आप जानते हैं, जैसे आप किसी चाइनीज़ सॉन्ग को सुनने गए तो उस चाइनीज़ सॉन्ग का नाम ऐसा होगा जो कि चाइनीज़ भाषा में होगा और चाइनीज़ भाषा के हिसाब से ही होगा। लेकिन अगर उसी गाने को आप, उसी गाने का मीनिंग अगर कन्वर्ट करते हैं तो इंग्लिश में कुछ और होगा, हिंदी में, पंजाबी और मराठी और बिहारी या भोजपुरी में कुछ और होगा। मतलब हर तरीके की लैंग्वेज में उसका मीनिंग कुछ और हो सकता है। तो वैसे ही the legend of Zelda Breath of the wild of the wild, ये एक्चुअल इसमें इंग्लिश में नाम है इस गेम का, और इसी का ओरिजिनल टाइटल अलग लैंग्वेज में ये है। ये एक videogame है, 2017 में आई थी, आज इसको सात साल हो गए, क्योंकि चार साल 2020 तक और चार साल इधर, तो सात से आठ साल हो गए इसको, ठीक है। और इस गेम की खास बात देखो, इसकी ग्राफिक्स देखो, इसका कितना अच्छा एक्चुअल एक लुक दिख रहा है आपको, देख सकते हो कितनी एडवांस ग्राफिक्स क्वालिटी है और कितनी अच्छी अंदर जो अंदर इसमें टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है इसके लेवल डिसाइड करने में, इसके, इसके गेम के आगे के प्रोसेस को बनाने में, वो आपको दिखती है। आप इसका माइक कैसे खोलोगे तो ये चार मिनट का video है, आप उससे समझ सकते हैं इस गेम के बारे में ये एक्चुअल में गेम है क्या, है ना। तो आप इस तरीके से इसको समझ सकते हैं, है ना। ये प्ले ट्रेलर है, ये इस गेम का ट्रेलर है ये, ठीक है। आप इसकी नौ Videos और देख सकते हैं, पचास फोटोज़ भी हैं इसकी। और नीचे थोड़ा चलते हैं तो इसमें एक्शन है, एडवेंचर है और फैंटेसी है इसके अंदर, ठीक है। After a century of hibernation Link reawakens to once again save a ruined Hyrule from a great evil. आपको बता दूं इस गेम का जो डायरेक्टर है वो हाइड मारो फूजी बयासी और हिरोकी हिरानो, और ये तीन लोग इसके डायरेक्टर हैं, इन्होंने डायरेक्ट किया था इस गेम को। राइटर यहाँ पे दो लोग हैं इस गेम के अंदर की सारी कहानी को बनाने के लिए, और स्टार्स इसमें तीन हैं। और इस तरीके से आप इस गेम को खेल सकते हैं। इसकी Videos फोटोज सब दे रखी है, इसकी कास्ट इसको बनाने वालों के बारे में सब बता रखा है। इसकी कास्ट बताइए, मतलब इस गेम के अंदर कौन-कौन होगा, किसकी आवाज़ है, देखो ये किसकी आवाज़ है इस गेम के अंदर वो बता रखा है, ठीक है। और सब कुछ बताया हुआ इन लोगों ने, इस गेम के अंदर कौन-कौन है वो इन्होंने बता रखा है, या किस किस ने किस किस की मदद से ये गेम बनी वो सब बताया है इन लोगों ने, ठीक है। अब इसी के कंपैरिजन में आप यहाँ पर और दूसरे गेम सजे ले सकते हो, जैसे सुपर मैश ब्रोस है, इसको आप ले सकते हो। इसी के कंपैरिजन में बेस्ट में आप उसको भी पिक कर सकते हैं। नेक्स्ट इसी के अंदर आप इस तरीके से देखते हो तो बायोशॉक, ये सेकंड गेम है, ये दो दो हज़ार सात में आई थी और ये videogame है, इसकी भी रेटिंग अच्छी है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं इस गेम के बारे में तो आप जैसे इस पर क्लिक करते हो बायोशॉक पे तो आपको पता लगता है ये 1960 में एक lone survivor of a plane crash named Jack discover an abandoned under water, under water में है गेम, पानी के अंदर है पूरी गेम। और utopia only to find out that the mystery behind its creation is much more sinister than he first believed, ठीक है। तो ये इस तरीके की गेम है, आप देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है video के अंदर ये गेम दिख रही होगी, ठीक है। तो ये एक मिनट का video समझ आ जाए तो आप इसको देख लेना। इसके डायरेक्टर का नाम, राइटर और स्टार, इसके अंदर एक्चुअल में कौन लोग खेल रहे हैं तो उन स्टार के नाम वगैरह इन्होंने दे रखे हैं, स्टार राइटर्स और डायरेक्टर के, और Videos और फोटोज़ भी दे रखी है। तो इस तरीके से आप इस वाले को समझ लेना। अब इसी में नेक्स्ट हमारे पास जो है वो क्रोनो ट्रिगर है। क्रोनो ट्रिगर थर्ड नंबर पर है। ये 1995 में आई थी ये गेम। इसके बारे में जानने के लिए आप क्लिक करके जान लेना। हमारा मेन पर्पस इस गेम, इस video में गेम का नाम और कब वो आई ये जानना है। बाकी तो आप खुद से पढ़ ही लेंगे कि उसमें क्या-क्या Features हैं, कैसे कितनी बढ़िया है। सुपर mario की गैलेक्सी 2 वो 2010 में आई थी, world में टॉप 4 पर आई, आती है वो, ठीक है।
तो इस तरीके से होता है। पांचवी हमारी रेड डेड रिडेम्पशन सेकंड है, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। ये भी 2018 में आई थी, ये 4-5 साल में ही ये आज पॉपुलर में नंबर फाइव, फाइव पर आती है top videogames में। सुपर mario की ओडिसे ये छठे नंबर पर है और रेसिडेंट इविल 4 सेवन्थ नंबर पर 2005 में आई थी और परसोना 5 रॉयल 2019 में, और ये भी एक top videogame के नंबर में आठवें पर है। पोर्टल 2 2011 में आई, मैनी इयर्स आफ्टर पोर्टल, और Chell reawakens at at Aperture Science and tries to stop GLaDOS once again with the help of Wheatley who has his own plan, plans for the historical facility. तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं कि इस गेम में किस तरीके का माहौल होगा, कैसा जब आप खेलोगे तो आपको लगेगा। तो आप जैसा यहाँ देख रहे हो, यहाँ पर इस वाली गेम की भी यहाँ पर हमारे पास video आ चुकी है राइट साइड में, जो बता रही है क्या कैसे खेला जाएगा इस गेम को, क्या है इस गेम के अंदर, इसकी फ़ोटोज़ videos दे रखी है, अबाउट दे रखा है, राइटर कौन है इस गेम का, स्टार्स कौन है, कैसे खेली जाएगी, सारी चीज़ें आपके सामने है। देखो कितना आ, ये अच्छा सा दिख रहा है, काफ़ी ग्राफिक्स काफ़ी अच्छा है इसका। और आप देखिए किस तरीके से इसको खेला जाएगा वो इसमें बता रखा है। तो इस तरीके से आप पोर्टल सेकंड खेल सकते हैं, ये भी videogame है। अब मैं ये नहीं क्लियर कर रहा कि ये सारे फ्री ऑफ कॉस्ट खेले जाएंगे या कुछ पेड होंगे। जब आप इसको डाउनलोड करते हैं तो वहीं पता लग जाता है कि पैसा लगेगा या फ्री में होगा, ठीक है। तो 10th number पर the legend of Zelda Ocarina, Ocarina of time, मतलब legend, the legend of Zelda का ही है ये, लेकिन ये ओकार्निया ऑफ टाइम उसी के अंदर कोई दूसरा सीरीज़ होगा, कोई दूसरा अलग से होगा स्टोरी टाइम, मतलब दूसरा ये अलग अलग ही लेवल है इसमें, ठीक है। तो ये 10th number पर है। 11वें नंबर पर सुपर mario ब्रॉस 3 है। जैसे आप भी जानते हैं सुपर mario नाम की गेम है, उसको उन्होंने तरह तरह से निकाला, super Mario, simple super Mario, फिर निकाला सुपर mario ब्रॉस, फिर सुपर mario ब्रॉस 3, इस तरीके से। अब ट्वेल्थवें नंबर पर है फाइनल फैंटेसी सिक्स्थ, ये 1994 में आ गई थी। और गोल्डन आई 007 तेरहवें नंबर पर, और the legend of Zelda the wind walker ये 14वें नंबर पर। सोचिए the legend of zelda के ही अलग-अलग स्टोरी टाइप लेवल्स या अलग-अलग, अलग-अलग उसके जो वर्जन्स हैं, जैसे कि the wild walker है उसका अलग वर्जन, तो ये सब कितने, ये सारे ही पॉपुलर हैं, ठीक है। इसी तरीके से Castlevania symphon, symphony of the night 1997 में आई थी ये, 15 नंबर पर। top videogames में 15वें नंबर पर है। गॉड ऑफ बार, वार 16 नंबर पर, the last of us 17वें पर, एल्डन रिंग 18वें पर और हाफ लाइफ 2 ये 19वें स्थान पर है।
Batman Arkham City ये बीसवें नंबर पर है। हो सकता है इन Videos के गेम के नाम, इन videogames के नाम यहाँ इंग्लिश में कुछ और हैं, आप अपनी भाषा में देखते हो तो उसका नाम कुछ और हो सकता है, ठीक है, उसका मतलब कुछ और हो सकता है। जैसे हम कई बार देखते हैं किसी बात का मतलब अगर इंग्लिश में कुछ है तो हिंदी में कुछ और है, हिंदी में कुछ हम समझ रहे हैं तो इंग्लिश में उसका मतलब कुछ और है, मराठी में कुछ, गुजराती में कुछ, पंजाबी बंगाली में कुछ, असामीज़ में कुछ, अरेबिक, चाइनीज़, रशियन, फ्रेंच में कुछ और है। उसी तरीके से इसका नाम भी हो सकता है, लेकिन इधर इंग्लिश में दिया है। तो बैटमैन अरखम सिटी 2011 की आई गेम है और world में top 20 games videogames में अभी चल रही है 2024 में। ये बिल्कुल अपडेटेड लिस्ट है। तो हेड्स नाम की गेम ट्वेंटी फर्स्ट पर, बायोशॉक इनफाइनाइट 22 पर, Grim Fandango 23, Super Mario World 24, Super Street Fighter second Turbo 25 और टेट्रिस 26 और अनचार्टेड 2 अमंग थीव्स ये 27 पर, और मेटल गियर सॉलिड 28, ओकामी 29 और 30 सुपर स्मैश ब्रोस अल्टीमेट, ठीक है, ये है। अब किसी भी गेम के बारे में आपको इस लिस्ट में से जानना होगा, आप सिंपल उस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही उसकी डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी, उसकी Videos आ जाएंगी अच्छे से समझाने के लिए, उसकी फ़ोटोज़ Images आ जाएंगी, डायरेक्टर स्टार्स के नाम आ जाएंगे वहाँ पर, जैसे कि जाज आदम और रिकाको आएकावा और जस्टिन एन सेल्मी। अब ये लोग कौन है, आप जैसे क्लिक करते हैं इनके नाम के ऊपर तो ये डायरेक्ट पता लग जाता है इसमें ये कौन लोग हैं। देखिए देखो इस गेम के अंदर ही ये कोई करेक्टर है, जस्टिन, देखिए एक्टर है Justin N Anselmi, Anselmi, Justin, Justin Anselmi एक एक्टर है इसी गेम में, वो उसके बारे में दिखा रखा है। देखो इस तरीके से आपको समझ आता होगा ये एक्टरों को देख के। तो इस तरीके से इसमें बताया भाई स्टार्स मतलब ये है जो इसके अंदर एक्चुअल में जो रोल होंगे games में खेलने, गेम को खेलने के लिए उनके नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। हाँ, इनके नाम यही होंगे गेम के अंदर जब आप खेलोगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें बैक आ जाते हो तो आपके सामने मैंने IMDb के द्वारा लिस्ट रख दी है। IMDb कौन है मैं बता देता हूँ। पहले आपने thirty list, thirty videogames के नाम तो समझ लिए। अब जैसे आप मेन्यू पर टिक करते हैं, ठीक है, यहाँ पर इनका अबाउट अस का सेक्शन होगा।
देखो ये रहा, देखो IMDb के बारे में आप सिंपल इस पर क्लिक करते हैं तो भी I think यहाँ पर आ जाएगा। IMDb के बारे में बता दिया जाएगा कि कौन है। और मैं जहाँ तक जानता हूँ दोस्तों, ये लोग लिस्ट रेडी करते हैं, तरह तरह के आर्टिकल्स रेडी करके इंटरनेट पे आपके सामने रखते हैं। और IMDb movies को लेकर भी लिस्ट निकालती है, सॉन्ग्स को लेकर भी, और भी तरीके के चीज़ों पर रिसर्च करके एनालाइज करके लिस्ट वगैरह देती है। और भी दो चार काम ये लोग करते होंगे। तो top thirty video games across the world मैंने आपको बता डाली। अब इसी लिस्ट को अगर मैं कार रोल टाइम्स हेराल्ड द्वारा भी आपको समझाऊं तो वो भी समझा देता हूं। देखिए इनकी लिस्ट यहाँ पर नहीं है, एक बार इसको फिर दोबारा रोल रीलोड कर लेते हैं। इनकी video है तो हम इसको ड्रॉप कर लेते हैं और हम यहाँ से बेस्ट games, तो games में तो सारी ही आ जाती हैं, हमें videogames की ही बात करनी है। तो हम फिर थोड़ा और ऊपर आएंगे तो टॉप देखिए यहाँ पर हंड्रेड videogames बताई हुई हैं, इसको हम छोड़ देते हैं, हम इस वाली की बात कर लेते हैं। ये दिसंबर तक 2023 के दिसंबर तक की लिस्ट है ये वाली, और जो इससे पहले IMDb बताई ये तो आपकी कल तक की लिस्ट थी, लाइव कल तक की अपडेटेड। तो the legend of Nayuta boundless trails ये थर्टी नंबर पर आती है। देखो कितनी मस्त ग्राफिक्स है, कितनी मस्त एनिमेशंस वगैरह यूज़ करी है, करेक्टर्स यूज़ करे हैं, कलर वगैरह यूज़ करे गए हैं और किस तरीके से लेवल डिज़ाइन करे गए होंगे। तो Kirby's return to dream land deluxe ये उनतीसवें नंबर की गेम है। डेव the driver diver ये अट्ठाईसवें नंबर की है। इसके बारे में भी चार चार लाइनें दे रखी हैं, कोई पढ़ना चाहो आप तो पढ़ना। Like a dragon Gaiden the man who erased his name, इसको आप देख लीजिए। The legend of heroes trails into rever reveries reveries reveries, ठीक है, उसके बारे में आप देखो कितनी अलग ही दिख रही है ये। ये देखो ये लोग fight करेंगे, जो नीचे छोटे से दिख रहे हैं ये लोग इससे fight करेंगे, जो बड़ा सा ही आपको दिख रहा होगा, बड़ा सा कोई रोबोट टाइप, इससे तो कितनी अलग ही दिख रही है ये गेम, ठीक है। इसके बारे में आप पढ़ना कैसे खेलना है इसको, कैसे क्या है। परसोना फाइव टक टक टी टक टक टिका, ठीक है, इस गेम का नाम। और ट्वेंटी फोर्थ नंबर पर टॉप के अंदर ये दिसंबर तक की 2023 की अपडेटेड लिस्ट है। तो Disgaea seven was of the virtual virtual virtueless इसका पूरा नाम है। इसके हिसाब से स्टार फील्ड ट्वेंटी थर्ड नंबर की world top video games, super Mario RPG बाईस नंबर पर, the legend of heroes trail to azure इक्कीस पर, और डिया डियाब्लो फोर, ठीक है। अब हर गेम का हर वर्जन फेमस हो ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। जैसे मॉर्टल का कॉम्बट वन फेमस हुआ, वो चलता है अभी भी। इसी तरीके से वाइल्ड हार्ट्स और कल को लिस्ट तो बदल भी सकती है, क्योंकि video games की प्रसिद्धि इस तरीके से होती है, आज जो ऊपर होगी हो सकता है कुछ दिन बाद कोई दूसरी videogame लिस्ट में ऊपर हो जाए और आज चल रही वाली नीचे हो जाए। वो सब टोटली हम डिपेंड मान, मानते हैं कि कोडर्स पर या कोडिंग करने वालों पर या जिनको ये सब बनाना आता है उनके ऊपर, क्योंकि वो जितना अच्छा गेम बना सकें उनका गेम ऊपर आ सकता है। फायर एम्बलेम एंगेज, फिर वो लॉन्ग फैलन डेस्टिन डायनेस्टी, ये सोलहवें नंबर पर, और मेट्रॉयड प्राइम रीमास्टर्ड ये पंद्रहवें पर है, ठीक है। टाई अटिलर राइजा थ्री नाम का गेम है ये, इस तरीके से आप देखो। टाई पिकमिन फोर, इस तरीके से। Bayonetta Origins, Karaja and the Lost Demon, Y S eight, Lacrimosa of Dana, इस तरीके का गेम है। देखो नाम कितने अजीब से हैं, बट ये गेम एक्चुअल में बड़े क्लासिक, बड़े एडवांस और बड़े ही बेहतरीन है। Videogames बता रहा हूँ, वो भी टॉप world के थर्टी videogames. अब सोचिए थर्टी इधर हो गए, थर्टी इधर हो गए तो सिक्सटी हो गए। इसमें बहुत से कॉमन नेम होंगे क्योंकि ये सारे टॉप हैं, तो हम मान लेते हैं कि हमने आपको थर्टी से थर्टी फाइव बताया इस video, इस, इस video में। तो आर्मोर्ड कोर सिक्स है। उसके बाद इनके आप इनके बारे में आप पढ़ भी सकते हैं कि इसमें कैसे खेला जाएगा, क्या खासियत है वो सब। तो हम सिर्फ नाम डिस्कस कर रहे हैं। तो डेड स्पेस दो हज़ार तेईस, उसके बाद हाई फाई रस नाइन्थ पर, और Star Ocean the second story R, और इसके साथ साथ सुपर mario ब्रॉस वंडर और स्ट्रीट फाइटर सिक्स और रेसिडेंट ईविल फोर और Marvel's Spider-Man two, Final Fantasy sixteen, Final Fantasy sixteen है। आप सोचिए इस गेम बनाने वाले ने कितने सारे वर्जन्स निकाले तब जाके इसकी एक गेम इतना ट्रेंड पे पहुंची, इतनी अच्छी खेली जा रही है, टॉप में आ रही है। फाइनल फैंटेसी सिक्सटीन है, मतलब इससे पहले इन्होंने पंद्रह अलग से वर्जन निकाले होंगे, पंद्रह अलग से वर्जन इन्होंने डाले होंगे, तब जाके ये लोग आज इनकी गेम यहाँ तक पहुँची है। अब किसी किसी की पहले दूसरे वर्जन में ही गेम बड़ी ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है। हालांकि videogames खेलने वाले कम नहीं है, world वाइड बहुत हैं। आप खुद देख लो, कुछ चंपक लोग हैं youtube पर, वो videogames खेलकर करोड़ों के सब्सक्राइबर लेके बैठे हैं। सिर्फ खेल ही रहे हैं, वो खेल रहे हैं, चैटिंग कर रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, भाई ऐसे खेलना है, ये होना है, वो होना है, और खेल रहे हैं, आपके साथ लाइव स्ट्रीम करते हैं। और उससे वो कर क्या रहे हैं, ना उन्होंने गेम बनाई ना कुछ, बनी बनाई गेम लोगों के द्वारा बनी हुई है, ना कभी कोडिंग सीखी, ना कैसे गेम बनेगी वो जानते, बस बनी बनाई गेम उसको डाउनलोड करके खेल के लाइव स्ट्रीम करके लोगों को खेल के बता रहे हैं, चैट वगैरह कर रहे हैं, कुछ बातें कर दे रहे हैं लोगों के साथ लाइव, और बस उससे ही करोड़ों सब्सक्राइबर। आप सोचिए आप में से ही बहुत से लोग उनके करोड़ों सब्सक्राइबर बन रखे हैं, तो ये सोच सकते हैं कि videogame सेक्टर कितना बड़ा है। हालांकि जितना पैसा खेलने में नहीं है, खेलने में तो कोई इतना नहीं कमाता, लेकिन videogame बनाने वाले कितना करोड़ों कमाते होंगे आप वो सोचिए। ये इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आप कोडिंग सीख गए तो कोडिंग के बाद आपके लिए एक हलवा हो जाता है videogame बनाना। हलवा मतलब बहुत ईजी हो जाता है videogame आपके लिए बनाना, ठीक है। The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ये सेकंड नंबर पर टॉप में आती है। मतलब कि मेरे हिसाब से the Legend of Zelda number one video game across the world अभी चल रही है, ठीक है। और Baldur's Gate three game of the year इसका नाम है, ठीक है। तो इस तरीके की गेम रहेगी। तो मुझे उम्मीद है कि मैं आपके सामने पूरी टॉप थर्टी videogames के नाम रखे, एक अलग से दो लिस्टें रखी। तीसरी लिस्ट हमारे पास खुद की गूगल क्रोम पर अगर आप सर्च करते हैं तो वहाँ से एआई जनरेट करके लिस्ट आती है। ये लिस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनरेटेड होती है जो अब है, और ये एक्चुअल है। तो आप देखिए इन्होंने जो लिस्ट यहाँ पर दी है इसका मतलब ये नहीं है कि gta five number one की है, इन्होंने रैंडम दे दी है इधर, लेकिन ये सारी टॉप थर्टी हैं। आप इसको टोटल इसको अगर काउंट भी करते हैं तो टोटल यहाँ पर ट्वेंटी फाइव ही हैं और बाकी आपको अलग से बता दी। तो टॉप थर्टी videogames में G T A five, Super Mario sixty four, the Witcher three, Wild Hunt, God of War और Halo Combat Evolve, Super Mario Bros, Fort, Fortnite, Fortnite और ब्लड बॉर्न्स, बॉर्न और Red Dead Redemption two, Redemption और हाफ लाइफ टू और बायोशॉक और the Last of Us, Hades और टेट्रिस और मेटल गियर सॉलिड तीन स्नेक और Overwatch, the Legend of Zelda, mines minecraft और minecraft ने कई तरीके के वर्जन अब निकाल दिए हैं, और मास इफेक्ट सेकंड और पोर्टल सेकंड और रेसिडेंट इविल फोर और एल्डन रिंग और बाल्डर्स गेट तीन और the Elder Scrolls V Skyrim, ये सारी top videogames हैं अभी के समय world में। अब इनमें इसमें इन्होंने पब्लिशर्स के नाम भी दे रखे हैं, किसने इसको पब्लिश किया है, किसने इसको निर्माता होते हैं, Publisher मतलब जिन्होंने इसको डाला है इंटरनेट पे, ठीक है, जिनके द्वारा डाला गया। अब क्या है ना दोस्तों, इस गेम के नीचे आप इसमें ऐसे करते हैं इस पर टिक, तो ये खुद बताता है कि कैसी कैसी वो गेम है, उसके बारे में खुद से ये कुछ जानकारियाँ भी बता रहा है। तो इस तरीके से मेरे हिसाब से मैंने आपको top thirty video games across the world उनके नाम बताए, कुछ बातें उसके बारे में बताई, ठीक है। समय के हिसाब से मैंने सारी जानकारी आपको बताई है। फिर भी किसी को कोई इस, कुछ इसके बारे में जानना हो मुझे कमेंट में बता सकता है। नए टॉपिक्स, world का कोई सा भी नया टॉपिक आपके दिमाग में आए आप कमेंट में मेरे को बताइए, मैं उस पर भी video आपके लिए लाऊंगा। सब्सक्राइब करना है, लाइक शेयर करना है और साथ ही साथ कमेंट में तो आपको अपने नाम वगैरह भी बता के जाना कमेंट में। और मिलूँगा आपसे, तब तक के लिए, तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद।